नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का आज के इस वीडियो लेक्चर में। और प्यारे साथियों, आज अपने बात करने वाले हैं कार्य एवं ऊर्जा का जो टेस्ट हम लोगों ने लिया था, ठीक है, एप्लीकेशन पर, हमारे नए एप्लीकेशन पर, उस टेस्ट के solution हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। इसके अलावा साथियों आपको बताना चाहूँगा कि प्री रीट वन हो चुका है, अभी भी आप उसको दे सकते हो। प्री रीट टू की जो डेट है वो आपकी 28 जून है साथियों, ठीक है, 28, इसी 28 जून को पेपर होगा। तो नए एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको डाउनलोड कीजिएगा। रजिस्ट्रेशन आप इस कोर्स में कर सकते हैं। प्री रीट आपको कुल मिला करके पाँच मिलेंगी, ठीक है, मात्र साठ रुपये इसकी प्राइस रखी गई है, तो ज़रूर से ज़रूर इसको आप परचेज करें। इसके अलावा साथियों आपको बताना चाहूँगा कि ये जो सीरीज़ जिसके solution मैं आपको यूट्यूब पर करवा रहा हूँ लगातार, ये एप्लीकेशन पर बिल्कुल फ्री में है। और कुछ बच्चे पूछते हैं कि सर कहाँ मिलेगा ये फ्री में, तो देखिए एप्लीकेशन आप जैसे इस प्रकार से ओपन करेंगे तो इस प्रकार से तीन लाइन आपको लेफ्ट कॉर्नर में ऊपर ही ऊपर मिलेंगी, उसके ऊपर आप क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद आपको फ्री टेस्ट का ऑप्शन वहाँ पर साथियों मिल जाएगा, ठीक है। और आपको एज ए स्टूडेंट एप्लीकेशन में लॉगिन करना है, एज ए पेरेंट्स नहीं करना है। फ्री टेस्ट को आप ओपन करेंगे तो ऑन गोइंग यानी कि जो चल रहे हैं एप्ली आपके टेस्ट वो अपकमिंग दिख जाएंगे और कंप्लीटेड भी आपको दिख जाएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज के इस टेस्ट को। और जिन बच्चों ने एक भी टेस्ट नहीं दिया है, अभी तक एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है, उनको सारे जो टेस्ट हैं वो ऑनगोइंग में मिलेंगे, ठीक है, यानी कि वो सारे टेस्ट अटेम्प्ट कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं प्रश्नों की सीरीज को। और पहला आपका जो प्रश्न है साथियों वो है, कार्य से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, किसी वस्तु पर किया गया कार्य उस वस्तु पर लगने वाले बल के परिमाण तथा बल की दिशा में उत्पन्न त्वरण के बराबर होता है। देखिए ये बिल्कुल गलत कथन है। क्यों? क्योंकि देखिए एफ जो कार्य है वो डब्लू बराबर क्या होता है साथियों, कार्य आपका क्या होता है, डब्लू बराबर होता है एफ एस कोस थीटा, ठीक है। या सीधा अपन लिखना चाहें तो बल गुणा विस्थापन यानी एफ एस, बल गुणा विस्थापन ही कार्य होता है, ठीक है। कोस थीटा इसलिए लगा देते हैं कि विस्थापन की दिशा में जो बल का घटक है उसको दिखाने के लिए, ठीक है साथियों। तो त्वरण का यहाँ कोई काम नहीं है, इसलिए ये ऑप्शन बिल्कुल भी आपका सही नहीं होगा। उसके बाद में कार्य में केवल परिमाण होता है, कोई दिशा नहीं होती, बिल्कुल सही बात है। कार्य जो है वो एक अदिश राशि है साथियों, स्केलर आपकी क्वांटिटी है, ठीक है। तो कार्य जो वो अदिश राशि है, इसका कोई आपका दिशा नहीं होगी साथियों, केवल परिमाण इसका होता है। इसके अलावा यदि वस्तु विस्थापित नहीं होती है, यानी कि अगर वस्तु जो वस्तु है वो बिंदु ए से उसने चलना प्रारंभ किया, बी तक गई और वापस वो ए पर आ गई, यानी कि कोई भी विस्थापन नहीं हुआ है ना, कोई भी विस्थापन नहीं हुआ, इसका मतलब कार्य क्या होगा, शून्य होगा। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि W बराबर बल गुणा विस्थापन F cross S, यानी कि F के बल कितना भी हो, आपने चाहे बल 10 न्यूटन का लगाया हो, अगर विस्थापन अगर जीरो है तो किया गया कार्य भी क्या होगा, जीरो होगा। यानी कि यहाँ अगर कथन अपन देखें तो कथन दो और तीन ये दोनों आपके सही कथन हैं और कथन एक आपका असत्य, और आपको पूछा क्या है असत्य कथन कौन सा है, तो केवल एक जो है वो आपका यहाँ पे असत्य कथन है, बाकी बिल्कुल सही कथन आपके साथियों माने जाएंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं प्रश्न नंबर दो की। प्रश्न नंबर दो कहता है, हाँ जी थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं इसको। प्रश्न नंबर दो है, दिए गए कथन ए और कारण आर को पढ़िए और कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। कथन ए क्या है, जब कोई बल किसी वस्तु की गति को अवमंदित करता है तो बल द्वारा किया गया कार्य शून्य होगा। देखिए अवमंदित करने का मतलब होता है वस्तु की गति को कम करना, रोकना उसको। ठीक है, कारण क्या दे रखा आर है, शून्य कार्य होने के लिए विस्थापन का मान शून्य होना चाहिए। देखिए कार्य बराबर क्या होता है, डब्लू बराबर बल गुणा विस्थापन होता है। अगर अपन विस्थापन का मान शून्य लेंगे, है ना, दूसरा जो कथन है वो क्या बोल रहा है, देखिए शून्य कार्य होने के लिए विस्थापन का मान शून्य होना चाहिए। बिल्कुल सही बात है, अगर विस्थापन का मान शून्य होगा तो डेफिनेटली कार्य क्या आएगा, शून्य आएगा। तो ये पॉइंट तो आपका बिल्कुल सही है। लेकिन देखिए पहले कथन में क्या बोला कि जब कोई बल किसी वस्तु की गति को अवमंदित करता है, यानी कि अगर कोई वस्तु इस दिशा में गतिमान है और इस, इस, इस दिशा से उसके ऊपर कोई बल लग रहा है, ठीक है, इस वस्तु के ऊपर बल लग रहा लग रहा है और इसको अवमंदित वो बल कर रहा है, तो बल द्वारा किया गया कार्य शून्य होगा, शून्य नहीं होगा साथियों, वो क्या होगा, ऋणात्मक होगा, नेगेटिव होगा। ठीक है, क्योंकि वस्तु की विपरीत दिशा में वो बल कार्य कर रहा है, इसलिए वो ऋणात्मक आएगा, शून्य नहीं आएगा। ठीक है, तो यहाँ कथन ए तो आपका बिल्कुल गलत है और आर जो है वो बिल्कुल आपका सही है। तो ए गलत है किंतु आर सही है, इसलिए ऑप्शन आपका डी यहाँ पर सही होगा। ठीक है मित्रों, चलिए आगे बढ़ते हैं। और भी डिटेल इसका जो solution है वो लिख रखा है साथियों मैंने, उसमें जब आप टेस्ट दोगे एप्लीकेशन पर तब और डिटेल solution इसका आपको मिल जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और प्रश्न नंबर तीन की बात करते हैं। देखिए साथियों, बहुत मेहनत लगती है ऐसा पेपर बनाने में भी, और उसके सॉल्यूशंस भी नीचे आपको लिख के मैं देता हूँ, उसके बाद solution ऑनलाइन भी करवाता हूँ। तो ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। बहुत अच्छा अच्छा मैटर आप लोगों को यहाँ पे अवेलेबल होगा। ठीक है साथियों, आसान भाषा में प्रत्येक चीज़ को मैं समझाने की कोशिश करता हूँ ताकि हर एक बच्चा विज्ञान को भी बहुत अच्छे से समझ सके। ठीक है, तो चलिए प्रश्न नंबर तीन की बात करते हैं कि निम्न समीकरण क्या दर्शाता है, कार्य बराबर माइनस बल गुणा विस्थापन।
बल तथा विस्थापन की दिशा समान है, बल की दिशा विस्थापन की दिशा के विपरीत है और बल की दिशा विस्थापन की दिशा के लंबवत है। देखिएगा बल बराबर क्या होता है, डब्लू बराबर होता है एफ एस कोस थीटा, हम लोग जानते हैं साथियों। अगर थीटा का मान मैं बता दूं, अगर थीटा का मान मैं 180 डिग्री लेता हूं तो डब्लू बराबर क्या होगा, F S cos 180 degree. Cos 180 degree का मान कितना होता है साथियों, माइनस का वन होता है, एफ एस माइनस वन, यानी कि डब्लू बराबर माइनस बल, एफ का मतलब बल और एस का मतलब विस्थापन, है ना, विस्थापन। यही तो आपको प्रश्न दिया गया था। यानी कि इसका मतलब क्या है, एफ एस कोस थीटा का मतलब है जो विस्थापन हो रहा है, जैसे विस्थापन अगर इधर इस दिशा में हो रहा है, ठीक है, तो इसके विपरीत दिशा से बल लग रहा है, तभी विस्थापन और बल के मध्य का कोण कितना है, 180 डिग्री का आया। इसलिए बल और विस्थापन की दिशा विपरीत है, ये यहाँ पर बोला गया है। अगर बल और विस्थापन की दिशा लंबवत होगी तो साथियों थीटा का मान कितना आएगा, 90 डिग्री आएगा, और कोस 90 का मान होता है जीरो, तो कार्य भी कितना हो जाएगा, जीरो। तो इस स्थिति में कार्य का मान जीरो होगा। यानी कि कार्य का मान जीरो होने के लिए क्या-क्या ज़रूरी है, कार्य का मान जीरो होने के लिए साथियों या तो विस्थापन का मान जीरो हो जाए, या फिर जो कार्य, अ, बल और जो विस्थापन की दिशा उनके मध्य 90 डिग्री का कोण हो जाए, ठीक है। यदि बल तथा विस्थापन की दिशा एक ही है, यानी कि इसी दिशा में बल लग रहा है, इसी दिशा में विस्थापन हो रहा है, यानी कि बल, ये विस्थापन भी इसी दिशा में, बल भी इसी दिशा में, मतलब क्या होगा कि विस्थापन और बल के मध्य कितने डिग्री का एंगल है, जीरो डिग्री का एंगल है। तो कोस जीरो का मान कितना होता है, वन होता है, तो कार्य बराबर क्या हो जाएगा, बल गुणा विस्थापन हो जाएगा। फिर तो यहाँ माइनस दे रखा है, इसलिए ऑप्शन आपका कौन सा सही होगा, ऑप्शन आपका बी सही होगा। अगर ये ऋणात्मक चिन्ह यहाँ नहीं होता फिर ऑप्शन ए आपका सही होता। मेरे हिसाब से आप बहुत अच्छे से इस चीज़ को समझ गए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर चार की बात करते हैं। प्रश्न नंबर चार देखिए, आपको पूरा यहाँ दिखेगा नहीं, फिर भी प्रश्न एक बार पढ़ लेते हैं। आप लोगों ने एप्लीकेशन पर टेस्ट को तो किया ही होगा। देखिए, एक व्यक्ति पाँच न्यूटन बल लगाकर रस्सी से बंधी वस्तु को इस प्रकार खींच रहा है कि रस्सी क्षैतिज से 30 डिग्री कोण बना रही है। इस वस्तु को 20 मीटर ले जाने में कितना कार्य करना पड़ेगा? कोस 30 डिग्री का मान आपको पॉइंट आठ छः छः है ना लेना है, ठीक है, इस प्रश्न को हल करने में। चलिए इस प्रश्न को हल करते हैं साथियों, और चलिए बात करते हैं सबसे पहले किस प्रकार से इसका सॉल्यूशन जो वो होगा। तो आपको दिया क्या गया है प्रश्न में, आपको प्रश्न में दिया गया है कि बल जो है वो कितने न्यूटन का है, पाँच न्यूटन का। तो बल तो आपको दे रखा है साथियों पाँच न्यूटन का जो है वो बल इसमें दिया हुआ है, ठीक है, पाँच न्यूटन का आपको बल दिया हुआ है। इसके अलावा क्या दिया है देखिए, इसके अलावा आपको बोला कि एक वस्तु है, ठीक है, इस प्रकार से एक वस्तु है, ठीक है, और इस वस्तु को रस्सी क्षैतिज से तीस, यानी कि इस प्रकार की एक रस्सी इसके बंधी हुई है इस क्षैतिज से, है ना, और ये रस्सी है साथियों, ये रस्सी है, रस्सी, ठीक है, ये रस्सी है और ये एंगल कितने डिग्री का दे रखा है, थर्टी डिग्री का दे रखा है। ठीक है, इस रस्सी के सहारे जो वो इस वस्तु को जो साथियों खींचा जा रहा है, इस रस्सी के सहारे, ठीक है, और आपकी वस्तु किधर खिसकेगी, इस साइड में खिसकेगी, और बल किधर लग रहा है, इस साइड में लग रहा है। सीधी सी बात है, ऊपर की तरफ ये आदमी खींच रहा है तो खींचने को ही बल कहते हैं, तो इधर बल लग रहा है, इधर वस्तु खिसकेगी, और ये एंगल कितने डिग्री का, तीस डिग्री का, यानी कि किया गया कार्य क्या होगा, F S cos theta, F S cos theta ही होगा, फॉर्मूला यही होता है। तो डब्लू बराबर क्या हो जाएगा, एफ यानी बल, बल कितना पाँच गुणा में एस का मान कितना, देखिए विस्थापन का मान बीस मीटर दे रखा है अपने को, बीस मीटर है, गुणा कोस थीटा, कोस थर्टी डिग्री का मान भी आपको दे रखा है, तो ये कितना डब्लू बराबर बीस पंजे सौ, सौ गुणा पॉइंट आठ छः छः ये दे रखा है, तो सौ से गुणा करेंगे तो डब्लू बराबर छियासी पॉइंट छः, और कार्य का मात्रक क्या होता है जूल, तो कार्य आ जाएगा छियासी पॉइंट छः जूल, यानी ऑप्शन आपका कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन ए आपका यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए उम्मीद करूँगा बहुत अच्छे से आपको ये भी समझ में आ गया होगा, क्लियर हो गया होगा। ठीक है साथियों, चलिए ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला आपका प्रश्न है प्रश्न नंबर पाँच। प्रश्न नंबर पाँच है, हाँ जी, प्रश्न नंबर पाँच है, एक कूली पंद्रह किलोग्राम का बोझ धरती से एक पॉइंट पाँच मीटर ऊपर उठाकर अपने सिर पर रखता है, उसके द्वारा बोझे पर किए गए कार्य का परिकलन करो। अब यहाँ क्या किया जा रहा है, देखिए एक बोझा है इस प्रकार से, ये एक आप कोई भी बोझा मान सकते हैं, कोई भी वस्तु मान सकते हैं, है ना, और इसको ये आदमी किधर उठा रहा है, ऊपर की तरफ उठा रहा है, ऊपर की तरफ है। भाई इसने साफ बोला है कि पंद्रह किलोग्राम की तो ये वस्तु है, पंद्रह किलोग्राम की, ठीक है, इसको जो है वो ऊपर की तरफ उठाया जा रहा है, इस प्रकार से ऊपर की तरफ उठाया जा रहा है। ठीक है, ऊंचाई कितनी दे रखी है, हाइट आपको दे रखी है एक पॉइंट पाँच मीटर की हाइट आपको जो है वो साथियों दी हुई है। अगर एक पॉइंट पाँच मीटर की हाइट दी हुई है तो देखिएगा उसके द्वारा बोझे पर किए गए कार्य का परिकलन आपको करना है। कार्य बराबर क्या होगा, W बराबर एफ एस कोस थीटा होता है, W बराबर एफ एस कोस थीटा होता है साथियों, ठीक है, कोस थीटा। अब ये आदमी जब वो ऊपर की तरफ उठा रहा है और वस्तु ऊपर ही जाएगी, यानी कि बल भी इसी दिशा में लग रहा है और विस्थापन भी इसी दिशा में हो रहा है। ठीक है, बल भी इधर लगेगा, विस्थापन भी इधर लगेगा, यानी कि थीटा का मान कितना है, जीरो डिग्री है। तो कार्य जीरो डिग्री, कोस जीरो का मान कितना होता है वन, यानी कि बल और विस्थापन का गुणा कार्य हो जाएगा अब, क्योंकि कोस थीटा का मान तो वन हो गया।
क्योंकि थीटा बराबर यहाँ जीरो है। अब देखिए बल कितना लग रहा है साथियों, पंद्रह किलोग्राम, पंद्रह किलोग्राम की वस्तु है। अब देखिएगा बल बराबर क्या होता है, एफ बराबर एम ए, है ना, ऊपर की उठा रहा है तो गुरुत्वीय त्वरण कार्य करेगा तो एफ बराबर एम जी अपन लिखेंगे, और इनटू में एस विस्थापन आपका कितना दे रखा है भाई, कितनी ऊंचाई पर उठा रहा है साथियों, ये पंद्रह किलोग्राम के भार को साथियों एक पॉइंट पाँच मीटर जो वो साथियों उठा रहा है। अगर एक पॉइंट पाँच मीटर उठा रहा है यानी कि विस्थापन एक पॉइंट पाँच मीटर होगा, ठीक है। तो W बराबर एम का, एम की वैल्यू आपकी पंद्रह है और अपन इसका जी का मान सीधा सीधा नौ पॉइंट आठ की बजाय दस ले लेते हैं और एक पॉइंट पाँच से इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब यहाँ से आप इसको जब कैलकुलेट करोगे तो देखिए पंद्रह और पंद्रह दो सौ पच्चीस होते हैं आपके, एक अंक पे दशमलव और गुणा में साथ में दस है तो दो सौ पच्चीस आपका जूल जो वो साथियों क्या आ जाएगा, कार्य आ जाएगा। ये इस प्रश्न का आंसर आपका रहेगा दो सौ पच्चीस जूल। उम्मीद है आपको अच्छे से ये भी समझ में आ गया होगा, ठीक है साथियों। तो इस प्रकार से अपन प्रश्नों को करेंगे। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर छः की बात करते हैं। प्रश्न नंबर छः है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सही कथन को चुनना है। किसी वस्तु में निहित ऊर्जा का मापन उसके द्वारा किया गया कुल कार्य से किया जाता है। दो, यांत्रिक ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा और प्रकाश ऊर्जा का योग होती है। तो देखिए किसी वस्तु में निहित ऊर्जा का मापन उसके द्वारा किए गए कुल कार्य से किया जाता है, बिल्कुल सही बात है। ऊर्जा और कार्य का जो मात्रक है वो भी क्या सेम ही है, जूल ही है दोनों का मात्रक। और किसी वस्तु में निहित ऊर्जा का मापन उसके द्वारा किए कुल कार्य से किया जा सकता है, ठीक है। यानी कि उस वस्तु के की जो योग्यता है कार्य करने की, वही उसकी ऊर्जा मानी जा सकती है, ठीक है। तो ये पॉइंट सही है। इसके बाद दूसरा है यांत्रिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा और प्रकाश ऊर्जा का योग होती है। तो देखिए यांत्रिक ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा का योग होती है, ये गलत दे रखा है, इसलिए कथन एक सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न सात को डिस्कस करते हैं। जब कोई व्यक्ति कील ठोकने के लिए हथौड़े को किसी ऊंचाई तक उठाता है तब इसमें संचित होती है। देखिए याद रखिएगा हमेशा, कोई भी वस्तु रखी हुई है उसको अपन उठा रहे हैं ऊपर की तरफ, ऊपर लेकर के गए, है ना, ऊपर लेके गए तो क्या होगा, उसमें स्थितिज ऊर्जा संचित होगी, उसमें स्थितिज ऊर्जा साथियों संचित होगी, याद रखिएगा। एक तीर कमान है ना, उसकी कमानी को जब अपन पीछे खींचते हो तो उस कमानी में साथियों स्थितिज ऊर्जा संचित होगी, याद रखिएगा इस चीज़ को। तो यहाँ उत्तर आपका बनेगा स्थितिज ऊर्जा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं प्रश्न नंबर आठ की। वायु शक्ति में ऊर्जा का कौन सा रूप विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होता है? वायु शक्ति यानी पवन चक्की की बात कर सकते हैं अपन यहाँ पर। तो वायु शक्ति में जाहिर सी बात है पवन जो है वो बहती है, हवा की जो तेजी है, गति है, उसकी वजह से विद्युत ऊर्जा बनती है। तो गतिज ऊर्जा का उपयोग वहाँ पे रहेगा, ठीक है। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे क्या होगा, ए आपका सही उत्तर यहाँ पर साथियों रहेगा, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर नौ की बात कर लेते हैं। प्रश्न नंबर नौ क्या कहता है, प्रश्न नंबर नौ है, ऊर्जा रूपांतरण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, ऊर्जा को नष्ट तो किया जा सकता है लेकिन ऊर्जा को उत्पन्न नहीं किया जा सकता। अगर ऊर्जा को नष्ट कर सकते हैं और उत्पन्न नहीं कर सकते तो फिर ऊर्जा दुनिया से खत्म ही हो जाएगी, तो ये तो गलत है, है ना। सही बात क्या है इसकी कि ऊर्जा को न तो नष्ट किया जा सकता है और साथियों इसको ऊर्जा को, लेकिन ऊर्जा को उत्पन्न नहीं किया जा सकता। देखिए ऊर्जा को नष्ट नहीं किया जा सकता, इसको एक रूप से दूसरे रूप में बदला जा सकता है, ये है सही कथन। दूसरा, ऊर्जा रूपांतरण की अवस्था में निकाय की कुल ऊर्जा अपरिवर्तित रहती है। अगर देखिए यांत्रिक ऊर्जा क्या होती है, गतिज ऊर्जा प्लस स्थितिज ऊर्जा। जब गतिज ऊर्जा का मान घटने लगेगा तब स्थितिज ऊर्जा का मान बढ़ जाएगा। जैसे ये पृथ्वी है, इस ऊंचाई पर कोई पत्थर है, इस ऊंचाई पर एच ऊंचाई पर एक पत्थर यहाँ पे है, तो इस समय इसमें स्थितिज ऊर्जा का मान तो क्या है, ई पी, जिसको पोटेंशियल एनर्जी बोलते हैं, ये तो है साथियों मैक्सिमम, ये तो क्या है, मैक्सिमम है। और यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी यानी गतिज ऊर्जा का जो मान है वो क्या जीरो है। अब ये जैसे जैसे नीचे की तरफ गति करेगी तब साथियों क्या होगा, काइनेटिक एनर्जी का मान बढ़ता जाएगा और लास्ट में जब नीचे गिरेगी तो साथियों नीचे गिरने वाली होगी तब काइनेटिक एनर्जी का मान तो मैक्सिमम होगा और पोटेंशियल एनर्जी का मान आपका मिनिमम होगा, यानी कि जीरो होने वाला होगा। ठीक है, यानी कि कहने का मतलब क्या है कि जो निकाय है ना उसकी यांत्रिक ऊर्जा, जब स्थितिज ऊर्जा कम होगी गतिज बढ़ जाएगी, गतिज कम होगी स्थितिज ऊर्जा बढ़ जाएगी। कहने का मतलब है उसकी कुल ऊर्जा निकाय की अपरिवर्तित रहती है। तो ये कथन बिल्कुल आपका ठीक है, इसलिए आपका जो उत्तर बनेगा वो केवल दो, ऑप्शन बी यहाँ आपका उत्तर बनेगा। चलिए प्रश्न नंबर दस को देखते हैं। प्रश्न दस क्या कहता है? प्रश्न दस है, दिए गए कथन ए और कारण आर को पढ़िए और सही कूट का आपको चयन करना है। कथन ए दे रखा है, जब कोई वस्तु किसी चट्टान से गिराई जाती है तब उसकी गतिज ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। कारण है आ, आर जो कारण है वो है किसी भी निकाय की कुल यांत्रिक ऊर्जा संरक्षित रहती है। तो अभी अभी अपन ने बात की कि किसी भी निकाय की कुल जो ऊर्जा है यांत्रिक ऊर्जा, स्थितिज प्लस गतिज ऊर्जा, वो संरक्षित रहती है। स्थितिज ऊर्जा कम होगी गतिज बढ़ जाएगी, गतिज कम होगी स्थितिज बढ़ जाएगी, लेकिन मान बराबर रहेगा यांत्रिक ऊर्जा का। अब जो ऊपर वाला पॉइंट है कि जब कोई वस्तु किसी चट्टान, यानी कि कारण जो है वो कारण आपका सही है, लेकिन कथन सही है कि नहीं है। देखिए जब कोई वस्तु किसी चट्टान से गिराई जाती है तब देखिए मैंने क्या कहा, चट्टान है, इस चट्टान के ऊपर कोई वस्तु रखी है और उसको गिरा रहे हैं अपन, तो जब चट्टान की ऊपरी स्थिति होगी तो पोटेंशियल एनर्जी जो मैंने अभी आपको बताई वो क्या होगी, मैक्सिमम होगी, है ना। और गतिज ऊर्जा क्या होगी, गतिज काइनेटिक एनर्जी जीरो होगी। अब ये जैसे नीचे अपन गिराएँगे तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, यानी कि उसकी स्थितिज ऊर्जा जो है ना वो किधर परिवर्तित होगी, काइनेटिक एनर्जी में परिवर्तित होगी। स्थितिज ऊर्जा का जो मान है वो कम होता जाएगा और गतिज ऊर्जा का मान बढ़ेगा, यानी कि इसमें लिखा है कि तब उसकी गतिज ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तित होगी नहीं, उसकी स्थितिज जो ऊर्जा है जो मैक्सिमम थी वो गतिज ऊर्जा में बदलने बदलने लग जाएगी, क्योंकि ये वस्तु नीचे की तरफ क्या कर रही है, गति कर रही है। इसलिए आपका कथन एक गलत है और केवल आर सही है, इसलिए ए गलत है किंतु आर सही, ऑप्शन डी आपका उत्तर होगा। बहुत अच्छा प्रश्न और उम्मीद करूंगा बहुत अच्छे से मैं आपको ये समझा पाया हूँ और आपको समझ में भी आया होगा। ठीक है, तो अच्छा एक प्रश्न था, प्रश्न शायद एक मिनट, चलिए मैं आपको बताता हूँ वो प्रश्न कौन सा था जो टेस्ट में गलत लिखा हुआ था, है ना, एरर था उस प्रश्न में। एक प्रश्न तो था आपका, आगे आएगा शायद, देखेंगे उसको। उसमें एरर था साथियों, प्रश्न में गलती थी प्रश्न में। चलो कोई नहीं, आगे बता देंगे आपको। प्रश्न दस तक अपन ने क्लियर कर ली। प्रश्न नंबर ग्यारह की बात करते हैं। देखिए समझ में आ रहा है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा चैनल पर अगर आप नहीं हैं। साइंस का एकदम सटीक और बेहतरीन मैटर आपको दिया जाएगा। जो मैं पढ़ाऊँगा वो आपको बेहतर देने की कोशिश करूँगा, सटीक देने की कोशिश करूँगा, ताकि वहाँ से आपको प्रश्न मिल सकें। ठीक है, चलिए प्रश्न ग्यारह की बात करते हैं कि निम्नलिखित कथनों पर विचार आपको करना है। पहला है कोयला, पेट्रोलियम तथा प्राकृतिक गैस ऊर्जा के परंपरागत स्रोत हैं। बिल्कुल सही बात है, परंपरागत स्रोत ही हैं। इसके बाद में अगर बात की जाए तापीय विद्युत संयंत्र के द्वारा विद्युत ऊर्जा ऊष्मीय ऊर्जा में रूपांतरित की जाती है। देखिए ये हमेशा याद रखिएगा, लगभग यही होता है कि जो विद्युत ऊर्जा है ना उसको, उसका उत्पादन करने का अपना लक्ष्य होता है। तो तापीय विद्युत संयंत्र में ऊष्मीय जो ऊर्जा होती है ना उससे विद्युत ऊर्जा बनाई जाती है। ये उल्टा लिख दिया यहाँ पर, इसलिए ये गलत है। दूसरा तो आपका पॉइंट गलत है, पहला सही है ऑप्शन आपका, तो केवल एक ऑप्शन ए आपका उत्तर होगा। प्रश्न दो है, पंद्रह किलोग्राम द्रव्यमान की एक वस्तु है, ठीक है, और चार मीटर प्रति सेकंड के एक समान वेग से वो गतिशील है। वस्तु की गतिज ऊर्जा कितनी होगी? वस्तु की गतिज ऊर्जा कितनी होगी? अब देखिए गतिज ऊर्जा क्या होती है, काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, सब लोग जानते हैं। Kinetic, kinetic energy E K, kinetic energy का सिंबल है एक बटा दो एम वी स्क्वायर, ठीक है। तो एक बटा दो एम का मान कितना है, पंद्रह किलोग्राम, तो ये पंद्रह आ गया, गुणा में we square, we square मतलब चार मीटर प्रति सेकंड है, है ना, तो ये चार गुणा चार आ जाएगा, सीधी सी बात है। अब देखिएगा इसमें अपन क्या करेंगे, पंद्रह चौक साठ है ना, और दो दो अपन दो से काट दें इसको, तो ये सीधा सीधा ही आपका बन जाएगा कितना, पंद्रह दून तीस और तीस चौक एक सौ बीस, तो एक सौ बीस जूल, एक सौ बीस जूल काइनेटिक एनर्जी इसकी आ जाएगी। बस इतना सा सिंपल आपका ये प्रश्न था, ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर तेरह की। एक बहुत ही अच्छा प्रश्न है प्रश्न नंबर तेरह।
प्रश्न नंबर तेरह देखिएगा, यदि किसी कार का द्रव्यमान, यदि किसी कार का द्रव्यमान 1500 किलोग्राम है, उसके वेग को 30 किलोमीटर प्रति घंटे से 60 किलोमीटर प्रति घंटे तक बढ़ाने में कितना कार्य करना पड़ेगा? ठीक है, कहने का मतलब है पहले इसकी गतिज ऊर्जा कितनी थी, 30 किलोमीटर प्रति घंटा, सॉरी स्पीड कितनी थी, 30 किलोमीटर प्रति घंटा, उसको बढ़ा करके 60 किलोमीटर प्रति घंटा किया गया, तो इसके लिए कितना कार्य करना पड़ेगा? देखिए साथियों, जो गतिज ऊर्जा होती है एक प्रकार से वही आपकी क्या है, एक प्रकार से वही यानी कि ऊर्जा जो है वही एक प्रकार से किया गया कार्य है। और ऊर्जा क्या होती है, अपन यहाँ से ऊर्जा का मान निकाल सकते हैं। ठीक है, ऊर्जा का मान अगर अपन निकालें 30 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड देने के लिए भी अपन ने उसको ऊर्जा दी है, तो यहाँ देखिए ये we one अपन वेग मान लें, ये we to वेग मान लें, ठीक है, ये we one वेग मान लें, ये we to वेग मान लें, तो we one वेग को अगर मैं बदलूंगा साथ ही देखिए किलोमीटर प्रति घंटा मैंने आपको बताया कि हमेशा आपको क्या करना है, हमेशा आपको ऐसा ही मात्रक में बदलना है। तो 30 किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में बदलेंगे तो इसको पाँच बटा अठारह से गुणा करेंगे, है ना, तो 30 गुणा पाँच बटा अठारह और ये आपका कितना आ जाएगा साथियों, ये आपका आ जाएगा पच्चीस बटा तीन, पच्चीस बटा तीन मीटर प्रति सेकंड। ठीक है, ये तो आ गया we one का मान। We to का मान कितना आ जाएगा, साठ गुणा पाँच बटा पाँच बटा अठारह और यह आपका आ जाएगा साथियों पचास बटा तीन मीटर प्रति सेकंड। ये we one और we to का मान आ गया। तो अब देखिए प्रारंभिक गतिज ऊर्जा अपन निकालेंगे। प्रारंभिक गतिज ऊर्जा यानी कि जब गाड़ी स्टार्टिंग में जीरो की स्पीड पर थी, है ना, उसको 30 किलोमीटर प्रति घंटा तक भी तो लेके आए, तब भी तो कार्य करना पड़ेगा आप, है ना, तब भी तो कार्य अपने को करना पड़ा। तो डब्लू वन बराबर, है ना, क्या होगा, जो गतिज ऊर्जा है भाई 30 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड देने के लिए कितनी गतिज ऊर्जा लगी, वही कार्य के बराबर होगी, तो एक बटा दो एम वी वन का स्क्वायर यानी कि एक बटा दो गुणा एम का, I am की वैल्यू आपकी कितनी है पंद्रह सौ और गुणा पच्चीस बटा तीन we square, तो पच्चीस बटा तीन दो बार आ गया। इसको आप सोल्व करोगे तो ये आपका आ जाएगा एक लाख छप्पन हज़ार दो सौ पचास, एक लाख छप्पन हज़ार दो सौ पचास बटा में आ जाएगा तीन और जूल आ जाएगा। ठीक है, इसको सोल्व आपको करना पड़ेगा। इसी प्रकार डब्लू टू का मान आपको निकालना पड़ेगा। ठीक है, क्योंकि 30 किलोमीटर प्रति घंटे से अब 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार अपने को देनी है, तो उसमें कितना कार्य करना पड़ेगा, एक बटा दो एम वी टू का स्क्वायर, तो एक बटा दो गुणा वही आपका पंद्रह सौ, ठीक है, और गुणा में पचास बटा तीन गुणा पचास बटा तीन, और इसको जब आप सोल्व करोगे तो ये आपका आ जाएगा छः लाख पच्चीस हज़ार जूल, ठीक है, और बटा में आ जाएगा तीन।
अब कुल कार्य कितना किया गया, कुल कार्य देखिए जीरो से तीस तक लेके आए, उससे अपने को कोई मतलब नहीं होना चाहिए। अपने को चाहिए तीस किलोमीटर से साठ किलोमीटर की स्पीड तक अपने को कितना कार्य करना पड़ा। तो देखिए छः लाख पच्चीस हज़ार जूल में से बटा तीन में से अपन घटा देंगे एक लाख छप्पन हज़ार दो सौ पचास बटा में तीन जूल, ठीक है, ये घटा देंगे। यहाँ पे आप इसको घटाओगे एलसीएम लेकर के तीन का, तो ये आपका आ जाएगा एक लाख छप्पन हज़ार दो सौ पचास, ठीक है। इतना कार्य जो है वो साथियों करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ ये प्रश्न बनता है कि सर डब्लू वन है ना, यानी कि कार्य जो है वो गतिज ऊर्जा के बराबर कैसे आया, तो ये कैसे बना ये मैं आपको देखिए आगे बता देता हूँ थोड़ा सा। हाँ जी, देखिए हम लोग जानते हैं कि जो आ, आपकी जो गति सॉरी ये जो गति का तीसरा समीकरण है वो क्या होता है, two A S equals to V square minus U square, सब लोग जानते हैं। तो एस इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, V square minus U square, यानी कि विस्थापन आपका आ जाएगा, है ना। अब देखिएगा डब्लू बराबर क्या होता है, कार्य बराबर क्या होता है, बल गुणा विस्थापन, है ना। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, डब्लू बराबर आ जाएगा आपका यहाँ से बल गुणा V square minus U square upon two A, ठीक है। अब देखिएगा बल का मान क्या होता है, एफ बराबर एम ए होता है, है ना। और इधर आपका V square minus U square upon में टू ए, ए से ए कट जाएगा। और देखिए अगर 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 प्रारंभिक वेग प्रारंभिक वेग u अगर जीरो है, प्रारंभिक वेग u अगर जीरो है, तब w बराबर क्या होगा, एक बटा दो एम, फिर v का स्क्वायर, u का स्क्वायर तो जीरो हो गया, तो w बराबर जो है वो गतिज ऊर्जा के बराबर, यानी कि अगर प्रारंभिक वेग जीरो है तो कार्य जो है वो क्या होगा, एक बटा दो एम we square, और ये किसका मान है, पोटेन आपकी काइनेटिक एनर्जी का मान है। तो इस हिसाब से जो किया गया कार्य होता है साथियों वो गतिज ऊर्जा के बराबर आ जाता है, ठीक है। और यहाँ पर अपन देखेंगे प्रारंभिक स्थिति में, माफ़ी चाहूँगा थोड़ा सा ही, प्रारंभिक स्थिति में यहाँ पर अपन देखेंगे तो इसमें क्या होगा साथियों, प्रारंभिक स्थिति में देखिए गति आपका जो भाई तीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पकड़ाने से पहले इसका वेग कितना था, जीरो था, तो प्रारंभिक वेग कितना हो गया, जीरो। तो इस प्रकार से हमने जो कार्य है उसका मान एक बटा दो एम we square लेकर के यहाँ सोल्व किया, ठीक है। तो तीस किलोमीटर प्रति घंटे से साठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार तक उसको हमने बढ़ाया स्पीड को, तो इसके लिए हमें कार्य करना पड़ा, वो कितना कार्य करना पड़ा वो इस प्रकार से साथियों कैलकुलेट होगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं प्रश्न नंबर चौदह की। प्रश्न नंबर चौदह है, बारह किलोग्राम द्रव्यमान की एक वस्तु धरती से निश्चित ऊंचाई पर स्थित है। यदि वस्तु की स्थिति 948 जूल है, देखिए ये गलती हुई थी प्रश्न में, 948 नहीं है साथियों ये, है ना, वस्तु की स्थितिज ऊर्जा 480 है, स्थिति 948 जूल है, इसका मतलब है स्थितिज ऊर्जा उसकी 948 दे रखा है यहाँ, लेकिन 948 इसका सही नहीं है, 480 जूल है साथियों। ये प्रश्न में मिस्टेक थी ये, और इसका सभी को बोनस अंक भी मैंने दे दिया था। तो 12 किलोग्राम की वस्तु है, धरती से ऊंचाई उसकी निश्चित कोई ऊंचाई है, यदि वस्तु की स्थिति 400 स्थितिज ऊर्जा 480 जूल है तो वस्तु की धरती के सापेक्ष ऊंचाई ज्ञात कीजिए। गुरुत्वीय त्वरण का मान आपको जी का मान 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर लेना है। तो ऊंचाई आपको ज्ञात करनी है और जाहिर सी बात है ऊपर उठाएंगे तो अपने को कार्य करना पड़ा पड़ेगा इसके लिए, है ना, और कार्य करना पड़ेगा, कार्य कितना करना पड़ेगा, एफ बराबर आपका जो एम जी एच है ना, एफ बराबर सॉरी डब्लू बराबर क्या होता है, एफ क्रॉस एस होता है, है ना, तो डब्लू बराबर आपका एफ बराबर आपका एम ए होता है, तो एम जी आ जाएगा और ऊंचाई कितनी है वो आपको फाइंड आउट करनी है। अब देखिए डब्लू यहाँ कार्य कितना दे रखा है, 480 जूल दे रखा है, बराबर एम का मान आपको 12 और जी का मान 10 लेना आपको और ऊंचाई ज्ञात करनी है, तो ये 120 हो गया और इसमें अपन 480 में 120 का भाग लगाएंगे तो 4 मीटर आंसर आएगा, 4 मीटर। तो इस प्रकार से ऑप्शन आपका सी यहाँ पर सही उत्तर इसका रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 15 की बात करते हैं। प्रश्न नंबर 15 है, निम्नलिखित में से कौन सा जैव मात्रा ऊर्जा स्रोत का उदाहरण नहीं है? जैव मात्रा ऊर्जा स्रोत का उदाहरण नहीं है, लकड़ी, बायोगैस, नाभिकीय ऊर्जा और कोयला। तो देखिए नाभिकीय ऊर्जा जो साथियों गैर परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है, इसलिए यह जैव मात्रा ऊर्जा का स्रोत का उदाहरण बिल्कुल नहीं होगा। तो नाभिकीय ऊर्जा इस प्रश्न का जो है वो साथियों आंसर आपका बनेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर 16, टरबाइन को आवश्यक चाल से चलने के लिए पवन की चाल होती है 15 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड जो वो होना जरूरी है हवा में, तभी ये टरबाइन की जो आवश्यक चाल है विद्युत उत्पादन के लिए वो बन पाएगी। तो ये बुक में दिया है, एनसीईआरटी में भी है, आरबीएससी में भी है, याद रखिएगा इसको, महत्वपूर्ण पॉइंट है। आगे बात करें, निम्नलिखित में से कौन सा स्रोत अंततः सौर ऊर्जा से व्युत्पन्न नहीं है? भूतापीय ऊर्जा, नाभिकीय ऊर्जा, पवन ऊर्जा और जैव मात्रा। देखिए जो पवन ऊर्जा है, जैव मात्रा है, भूतापीय ऊर्जा है। भूतापीय तो सीधा सौर से सूर्य से संपर्क है। जैव मात्रा जो बायोगैस वगैरह अपन बनाते हैं वो भी धूप में रखे जाते हैं, तो ये भी संपर्कित होगा इससे। और पवन ऊर्जा भी देखिए सौर ऊर्जा का कहीं ना कहीं वहाँ उपयोग किया जाता है, लेकिन नाभिकीय ऊर्जा में किसी भी रूप से नाभिकीय रिएक्टर में सौर ऊर्जा का अपन उपयोग नहीं करते, तो सौर ऊर्जा से बिल्कुल भी संबंधित नहीं है। इसलिए आपका ऑप्शन आपका बी जो है वो सही उत्तर साथियों इस प्रश्न का रहेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला आपका प्रश्न है, सुमेलित करना है आपको, सूची एक को दो से सुमेलित करना। सूची एक में ऊर्जा के प्रकार दे रखे हैं, और सूची दो में ऊर्जा के उदाहरण दे रखे हैं। तो देखिए ज्वारीय जो ऊर्जा है, यहाँ ऑप्शंस कुछ आगे और हैं आपके। तो ज्वारीय ऊर्जा जो है वो किससे संबंधित होगी? ज्वारीय ऊर्जा जो है वो साथियों संबंधित होगी आपकी जलीय तरंगों के ऊपर नीचे जाने पर उत्पन्न ऊर्जा, ठीक है, ये ज्वारीय ऊर्जा होगी, यानी कि ए का संबंध किससे है? तीन से है। फिर है तरंग ऊर्जा का संबंध, तरंग ऊर्जा का संबंध होगा समुद्र की सतह पर उत्पन्न तरंगों से जो प्राप्त ऊर्जा है उससे होगी, ठीक है। फिर है सागरीय ऊर्जा, तो समुद्र के तल में जो गहराई में स्थित आपके गहराई के समुद्र के तल यानी कि जो आपका बाहरी सतह है वो पृष्ठ तथा गहराई के जल के ताप के अंतर के कारण, भाई नीचे ठंडा होगा और ऊपर गर्म होगा सूर्य की वजह से, तो वो तापांतर उसके कारण जो उत्पन्न ऊर्जा है वो सागर तापीय ऊर्जा आपकी कहलाती है। फिर है भूतापीय ऊर्जा, तो भूतापीय ऊर्जा जो साथियों इसका संबंध किससे होगा? भूमि के तप्त स्थान तथा भूमिगत जल के संपर्क से उत्पन्न ऊर्जा, तो डी जो है उसमें आपका रहेगा दो, तो ए में तीन, ये बी में आपका एक, एक आएगा बी में, हाँ डी में कितना आ जाएगा? दो आ जाएगा, डी में कितना आ जाएगा? दो, तो बी ए में तीन, बी में एक, सी में चार और डी में कितना आ जाएगा? दो। तो इस प्रकार से ऑप्शन आपका कौन सा बनेगा यहाँ पर? ऑप्शन आपका बन जाएगा ए में आपका तीन, बी में एक, सी में चार और डी में दो, ऑप्शन आपका बन जाएगा दूसरा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं प्रश्न नंबर उन्नीस की। सौर सेल बनाने के लिए किस तत्व का उपयोग करते हैं? तो इसका सिलिकॉन का साथियों उपयोग किया जाता है। सौर सेल को बनाने के लिए सिलिकॉन का उपयोग हम लोग करते हैं। यह सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, ठीक है। यह वातावरण के अनुकूल है तथा कोई प्रदूषण उत्पन्न नहीं करता है। इसको बनाने की प्रक्रिया बहुत ही साथियों महंगी जरूर है, बट सिलिकॉन से अपन इसको बनाते हैं सौर सेल को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बात करते हैं सागर तापीय प्रश्न नंबर बीस की कि सागर तापीय ऊर्जा स्थानांतरण विद्युत संयंत्र तभी प्रचालित हो सकते हैं जब, कब प्रचालित हो सकते हैं सागर तापीय? देखिएगा ये एनसीईआरटी में भी है और अपने आरबीएससी में है, दोनों में एक ही चीज़ है कि महासागर के पृष्ठ पर जल का ताप दो तथा दो किलोमीटर तक की गहराई पर जल के ताप में 20 डिग्री का अंतर हो। सीधी सी बात ये, यानी कि अगर जल के सतह का तापमान अगर 40 डिग्री सेंटीग्रेड है तो 2 किलोमीटर गहराई पर 20 डिग्री सेंटीग्रेड या ऊपर अगर 45 डिग्री सेंटीग्रेड है तो यहाँ नीचे 25 डिग्री सेंटीग्रेड, 2 किलोमीटर की गहराई पर अगर जल का ताप 25 डिग्री सेंटीग्रेड होगा तब जाकर के अपने को जो सागर तापीय ऊर्जा एक प्रकार से प्राप्त होगी। तो ये आपका पॉइंट है, महासागर के पृष्ठ पर जल का ताप तथा 2 किलोमीटर तक की गहराई पर जल के ताप में 20 डिग्री का अंतर होना चाहिए, ठीक है, तब ये विद्युत संयंत्र आपका प्रचालित होगा। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पर सही होगा, ठीक है। अगला आपका प्रश्न, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। एक नाभिकीय विखंडन की प्रक्रिया में यूरेनियम, प्लूटोनियम तथा थोरियम के नाभिकों को निम्न ऊर्जा न्यूट्रॉन से बमबारी कराकर हल्के नाभिकों में तोड़ा जाता है। तो ये पॉइंट जो साथियों बिल्कुल सही है। नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया में जो भारी नाभिक हैं, है ना, उन पर हल्के एक प्रकार से जैसे न्यूट्रॉनों की बमबारी उनके उनके ऊपर की जाती है और उनको हल्के नाभिकों में तोड़ा जाता है। ये है, यही होती है आपकी विखंडन अभिक्रिया। इसके अलावा हाइड्रोजन अथवा हाइड्रोजन समस्थानिकों में हीलियम उत्पन्न होना नाभिकीय विखंडन की प्रक्रिया। फिर है नाभिकीय रिएक्टर नाभिकीय विखंडन पर आधारित है। तो देखिए नाभिकीय जो रिएक्टर हैं वो नाभिकीय विखंडन पर आधारित है। नाभिकीय एक तो होता है नाभिकीय संलयन और एक होता है नाभिकीय विखंडन। नाभिकीय विखंडन में जो भारी नाभिक हैं उनके ऊपर न्यूट्रॉन से बमबारी करके उनको हल्के नाभिकों में तोड़ा जाता है और जो नाभिकीय संलयन है उसमें साथियों हाइड्रोजन अथवा हाइड्रोजन जो समस्थानिक है, है ना, उससे हीलियम उत्पन्न उस उसमें होती है। तो ये नाभिकीय विखंडन की प्रक्रिया नहीं है, ये नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया है। तो ऑप्शन आपका दो जो है वो तो बिल्कुल भी सही नहीं हो सकता, क्योंकि देखिए सही कथन आपको पूछा है और ये कथन गलत दे रखा है, क्योंकि यहाँ नाभिकीय संलयन होना चाहिए था। इसलिए एक और तीन ये दोनों कथन आपके सही हैं और यही इसका उत्तर भी आपका रहेगा। चलिए प्रश्न नंबर बाईस की बात करते हैं। प्रश्न बाईस है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा असत्य है? हाइड्रोजन बम नाभिकीय संलयन पर आधारित है। बिल्कुल सही कथन है, बिल्कुल सही कथन है साथियों, है ना। अपने को असत्य बताना तो ये तो सही है, नाभिकीय संलयन पर आधारित है आपका हाइड्रोजन बम। फिर है हाइड्रोजन बम के क्रोड में प्लूटोनियम के विखंडन पर आधारित किसी नाभिकीय बम को रखा जाता है, ये भी सही कथन है आपका। इसके बाद में बात करें सी कथन की, तो वो है सूर्य तथा अन्य तारों की विशाल ऊर्जा का स्रोत नाभिकीय विखंडन है। देखिए सूर्य है ना और अन्य तारे जो हैं उनकी जो विशाल ऊर्जा का स्रोत है वो उसमें लगातार होने वाली नाभिकीय संलयन अभिक्रिया है। नाभिकीय संलयन अभिक्रिया उसमें लगातार होती रहती है। इसके अलावा नाभिकों के परस्पर स्थापित होने के लिए अत्यधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है। तो ये कथन भी सही है, इसलिए जो ऑप्शन आपका सही बनेगा वो आपका बनेगा ऑप्शन नंबर तीन, सूर्य तथा अन्य तारों की विशाल ऊर्जा का स्रोत नाभिकीय विखंडन है। ये बिल्कुल असत्य कथन है क्योंकि नाभिकीय संलयन इनका स्रोत रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और प्रश्न नंबर तेईस की बात करते हैं। प्रश्न तेईस है, निम्न में से असत्य कथन कौन सा है? ऊर्जा रूपांतरण की दर को शक्ति कहते हैं। एक किलोवाट घंटा में तीन पॉइंट छः गुणा दस की घात पाँच जूल होते हैं। आगे बात करें अपने, अगला ऑप्शन है, एक वाट उस अभिकर्ता की शक्ति है जो एक सेकंड में एक जूल कार्य करता है, ये भी सही है। फिर जूल प्रति सेकंड को एक वाट कहते हैं, ये भी सही है। अब देखिए यहाँ गलत कथन कौन सा है, वो है आपका गलत कथन कि एक किलोवाट घंटा, एक किलोवाट घंटा जो किसके बराबर दे रखा है, तीन पॉइंट छः गुणा दस की घात पाँच जूल के, जबकि ये साथियों गलत है। क्यों गलत है देखिए, एक किलोवाट, एक किलोवाट घंटा का मतलब क्या है कि एक किलोवाट और गुणा में क्या आ जाएगा, एक घंटा आ जाएगा। एक किलोवाट में कितने वाट होते हैं, एक हज़ार वाट होते हैं, और गुणा में एक घंटे में कितने सेकंड होते हैं आपके, छत्तीस सौ सेकंड होते हैं साथियों। ऐसा ही मात्रक में अपन लोग बदल लेते हैं इसको। फिर आएगा छत्तीस, है ना, और गुणा दस की घात कितनी, तीन और दो पाँच। अब मैं इसको तीन पॉइंट अगर छः लिख देता हूँ, यानी कि दस की घात मेरे को कितनी बनानी पड़ेगी, छः बनानी पड़ेंगी। तो एक किलोवाट घंटा जो है वो साथियों तीन पॉइंट छः गुणा दस की घात छः जूल के बराबर होता है, दस की घात पाँच जूल के बराबर नहीं होता, है ना। और ऐसा ही पद्धति में जो शक्ति का मात्रक होता है वो क्या होता है, वाट होता है। इसीलिए मैंने यहाँ पे एक किलो वाट को एक हज़ार वाट में लिखा, और जो समय है उसका ऐसा ही मात्रक जो वो साथियों सेकंड होता है, इसलिए यहाँ पे घंटे को सेकंड में बदला। कार्य का ऐसा ही मात्रक आपका जूल होता है, ठीक है। और ऐसा ही पद्धति में शक्ति का जो मात्रक है वो क्या होता है साथियों, वाट होता है, ठीक है। किलोवाट घंटा जो है वो साथियों एक व्यावसायिक मात्रक है शक्ति का, ये भी आप लोग ध्यान रखें। चलिए उम्मीद करूंगा आपको ये सारी बातें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। और इसी के साथ आपका ये जो कार्य और ऊर्जा वाला टेस्ट है उसके सॉल्यूशंस आपके समाप्त होते हैं। उम्मीद करूंगा बहुत अच्छे से आपको सारा मैटर समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट टेस्ट जो है वो भी अपलोड कर दिया गया है एप्लीकेशन पर, उसको टेस्ट को भी आप लोग दे चुके होंगे और और भी टेस्ट आपके लिए वहाँ अवेलेबल हैं, तो उनको भी आप जैसे जैसे वो टेस्ट ओपन हो बिल्कुल फ्री में है, उसको आप अटेम्प्ट करें। हमारे नए एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ से, ठीक है। या फिर आप प्ले स्टोर पर लिख दीजिएगा Rpsc exams with Akash Katewa, ठीक है, और एक नया लोगो आपको मिलेगा, ठीक है, जिसमें आर के ऊपर आपको न्यू लिखा हुआ मिलेगा, उसको आपको डाउनलोड करना है, ठीक है, और उसी पर आपको ये वीडियोज़ हमारे मिलेंगे। इसके अलावा प्री रीट की जो सीरीज़ है जिसमें पाँच पेपर होंगे मात्र साठ रुपये में साथियों, कोई ज़्यादा प्राइस नहीं है, मात्र साठ रुपये में आप लोगों के लिए अवेलेबल है। वह भी उसी एप्लीकेशन पर अवेलेबल है, तो उसको आप ज़रूर से ज़रूर डाउनलोड करें। इसके अलावा आगे जो थर्ड ग्रेड की भर्ती आने वाली है, ये जैसे ही रीट का एग्ज़ाम होता है आपका, उसके बाद में जो नया कोर्स हम लोग लॉन्च करेंगे थर्ड ग्रेड के लिए, वो इसी एप्लीकेशन पर होगा, नए वाले पर, तो इसको ज़रूर से ज़रूर आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में एक और शानदार टॉपिक के प्रश्नों के डिस्कशन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।